Hello everyone, welcome to my channel. We will learn today social science. आज हम लोग जानेंगे सामाजिक अध्ययन। यहाँ से 15 क्वेश्चंस होंगे। ये सभी क्वेश्चन ना केवल सीटेट के लिए बल्कि राज्य में जितनी भी टेट की परीक्षाएं होती हैं उसके लिए महत्वपूर्ण है। सो वीडियो को स्किप ना करें, पूरा पूरा वीडियो देखें और अपने नॉलेज को इंक्रीज करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। ओके, अब पहले क्वेश्चन को जान लें। पूना समझौता पर हस्ताक्षर किसने किए थे, आपको बतानी है। ओके, फर्स्ट है कर्जन ने, सेकेंड है अंबेडकर ने, थर्ड है माउंटबेटन ने और फोर्थ है चंद्रशेखर आजाद ने। आप इस प्रश्न को समझे, उसके बाद इसका उत्तर दे। ओके, इसका उत्तर हो जाएगा सेकेंड नंबर, अंबेडकर जी ने। देखिए, जो पूना पैक्ट जिसे हम लोग कहते हैं, जिसे रैमजे मैकडोनल्ड कम्युनल अवार्ड के विरुद्ध आमरण अनशन महात्मा गांधी ने शुरू किया था, और ये पूना समझौता पर हस्ताक्षर जो है मदन मोहन मालवीय और डॉक्टर अंबेडकर द्वारा किया गया था। और गांधी जी ने 20 सितंबर 1932 को रैमजे मैकडोनल्ड के कम्युनल अवार्ड के विरुद्ध आमरण अनशन शुरू किया था और 26 सितंबर 1932 को मदन मोहन मालवीय जी और डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, पुरुषोत्तम दास जी, सी राजगोपालाचारी के प्रयासों से गांधी जी और अंबेडकर के मध्य पूना समझौता हुआ। तो इसे भी आप जान लें, पूना समझौता कब हुआ था? 1932 में। ओके, फर्स्ट क्वेश्चन से आप अवगत हो गए। हम लोग सेकंड क्वेश्चन को जान लें। सेकंड क्वेश्चन क्या कह रहा है? राजा राम मोहन राय ने एक साप्ताहिक पत्रिका प्रकाशित की, वह थी। आप राजा राम मोहन राय का नाम सुने हैं, इतिहास की किताब में पढ़े हैं। उनके साप्ताहिक पत्रिका जो उन्होंने प्रकाशित की थी वह कौन सी थी? फर्स्ट है दिग्दर्शन, सेकंड है समाचार दर्पण, थर्ड है संवाद कौमुदी और फोर्थ है बंगला गजट। आप सेकंड नंबर का उत्तर दें, क्या इसका उत्तर होगा सेकंड नंबर का? Okay, its answer is third, यानी संवाद कौमुदी। देखिए, राजा राम मोहन राय द्वारा प्रकाशित साप्ताहिकी पत्रिका का नाम क्या था? संवाद कौमुदी था। और मैं बता दूं कि ये पत्रिका का उन्होंने प्रकाशन 1821 में किया था। ओके, राजा राम मोहन राय समाज सुधारक के साथ साथ भारतीय पत्रकारिता के अग्रदूत भी कहे जाते हैं। राजा राम मोहन राय ने फारसी में मीरातुल अखबार को भी प्रकाशन किया था। आप समझ गए? हम लोग आगे थर्ड नंबर क्वेश्चन को जान लें। स्वामी दयानंद सरस्वती ने एक राजनीतिक विचार की शुरुआत की, वह था। आप स्वामी दयानंद सरस्वती जी के बारे में पढ़े होंगे। उन्होंने एक राजनीतिक विचार की शुरुआत की, वो क्या था? फर्स्ट है वैराज्य, सेकेंड है स्वराज्य, थर्ड है द्विराज्य, फोर्थ है अधिराज्य। आप थर्ड नंबर का उत्तर दें। Okay, its answer is second, swaraj. Okay, swaraj. देखिए, स्वराज शब्द सर्वप्रथम प्रयोग करने वाले व्यक्ति स्वामी दयानंद सरस्वती थे। उन्होंने राजनीतिक विचार के रूप में स्वराज शब्द का प्रयोग किया था। और उन्होंने एक बात और कहा था, आपको पता है कि उन्होंने कहा था वेदों की ओर लौटे। ओके, उन्होंने ये भी नारा दिया था कि वेदों की ओर लौटे और वेदों की ओर चलें या वेदों की ओर लौटें, उन्होंने यह नारा दिया था। Okay, come to the fourth number question. Fourth number question के भी जान लें आप। बक्सर के युद्ध में अवध का एक नवाब भी पराजित हुआ था, वह था। बक्सर के युद्ध में अवध का एक नवाब भी पराजित हुआ था, वह था, वो कौन था? फर्स्ट है अमरू अमरुद्दौला, सेकंड है सुजाउद्दौला, थर्ड है अमीनुद्दौला और फोर्थ है वसीउद्दौला। आप इसके प्रोनाउंसिएशन को देख लेंगे, एडजस्ट कर लेंगे। आप फोर नंबर का उत्तर दें, क्या होगा इसका उत्तर? बक्सर के युद्ध। Okay okay, its answer is second, यानी इसका क्या हो जाएगा? सुजाउद्दौला। देखिए, बक्सर का जो युद्ध हुआ था वह 1764 में हुआ था। ओके, अंग्रेज एवं मीर कासिम के बीच वह युद्ध हुआ था। इस युद्ध में मीर कासिम के साथ अवध के नवाब शुजाउद्दौला एवं मुगल सम्राट शाह आलम द्वितीय थे और 22 अक्टूबर 1764 में हेक्टर मुनरो के नेतृत्व में अंग्रेजी सेना ने इस तीनों सम्मिलित सेना को पराजित कर दिया था। तो आप ये जान गए कि बक्सर का युद्ध कब हुआ था, 1764 में। और बक्सर के युद्ध में अवध का नवाब जो थे वो शुजाउद्दौला थे। ओके, Come to the next question, fifth number question को आप जान लें। ओके, तालुकदारी व्यवस्था का संबंध था, आपको बतानी है तालुकदारी व्यवस्था का संबंध क्या था। ओके, किससे था यहाँ प्रश्न पूछा जा रहा है। फर्स्ट है बिहार से, सेकंड है अवध से, थर्ड है उत्तर पश्चिम से, फोर्थ है मद्रास से। आप प्रश्नों को समझें, इसके बाद इसका उत्तर दें। Okay, its answer is second. देखिए तालुकदारी जो व्यवस्था थी वह किससे संबंधित थी? अवध से। अवध प्रांत से ये संबंधित थी, जो कि महालवाड़ी व्यवस्था के पर्याय रूप में थी। महालवाड़ी व्यवस्था ब्रिटिश भारत के कुल क्षेत्रफल का क्षेत्रफल का थर्टी परसेंट हिस्से पर लागू किया गया था। कितने परसेंट हिस्से पर? थर्टी परसेंट हिस्से पर लागू था। ओके, इसे भी आप जान लें। Okay okay, come to the six number question. Babur के आक्रमण के समय विजयनगर साम्राज्य का शासक कौन था? फर्स्ट है वीर नरसिंह, सेकंड है कृष्णदेव राय, थर्ड है राम राय और फोर्थ है अच्युत राय। आप सिक्स नंबर का उत्तर दें। Okay, its answer is second, Krishnadev Raya. देखिए बाबर ने 26 यानी 1526 में बाबर ने पानीपत के युद्ध में भारत में बाबर का आगमन हुआ और बाबर ने अपने साम्राज्य को स्थापित किया पानीपत के युद्ध के बाद ही। उस समय जो कृष्णदेव राय जो थे वह विजयनगर के शासक थे और कृष्णदेव राय का जो शासन था वह 1509 से लेकर 1529 तक था। ओके, और एक बार बात बता दूं आपको, तुजके बाबरी, आप तुजके बाबरी का नाम सुने हैं? यहाँ पर तुजुके होगा। ओके, तुजके बाबरी, तुजके बाबरी जो थी बाबर की आत्मकथा थी जो बाबर ने स्वयं लिखी थी। Okay, come to the seven number question. Krishnadev Raya के दरबार में अष्ट दिग्गज कौन थे? यानी आपसे पूछा जा रहा है कृष्णदेव राय के दरबार में आपको बतानी है अष्ट दिग्गज के बारे में। फर्स्ट है आठ तेलुगु कवि, सेकंड है आठ मंत्री, थर्ड है आठ सलाहकार, फोर्थ है आठ महासेनापति। ओके, ये आपको बतानी है अष्ट दिग्गज के बारे में। आप सेवन नंबर का उत्तर दें। Okay, its answer is first, आठ तेलुगु कवि। देखिए विजयनगर के महानतम शासक कृष्णदेव राय के शासनकाल में तेलुगु साहित्य का क्लासिकल एज कहा जाता है। इसको क्या कहता है?
क्लासिकल एज कहा जाता है। ओके, साहित्यिक युग का क्लासिकल एज, क्योंकि इनके दरबार में अष्ट दिग्गज थे। ये आठ जो थे, अष्ट दिग्गज जो थे तेलुगु साहित्य के आठ सर्वश्रेष्ठ कवि थे। Okay, come to the eight number question. Panipat के तृतीय युद्ध में मराठों ने अस्थायी रूप से किससे सहायता प्राप्त करने में सफलता प्राप्त की थी? यानी आपको पानीपत के तृतीय युद्ध के बारे में बतानी है। फर्स्ट है सिखों, सेकंड है राजपूतों, यहाँ पर होगा मिसप्रिंट हो गया, थर्ड है रुहेलों और फोर्थ है जाटों। आप एट नंबर को उत्तर दें। Okay, its answer is four, जाटों। देखिए, पानीपत के तृतीय युद्ध में जाटों द्वारा मराठों की सहायता अस्थायी रूप से की गई थी। और पानीपत का तृतीय युद्ध कब हुआ था इसे भी अब जान लें, 1761 में। किसके बीच हुआ था तो आप ये जान लें, अहमद शाह अब्दाली और मराठों के बीच हुआ था। Okay, come to the nine number question. Nine number question को जाने, महमूद गजनवी के किस अनुक्रमण, अनुक्रम में भारत पर आक्रमण किया? यानी महमूद गजनवी ने किस अनुक्रम में भारत पर आक्रमण किया, ये आपको बतानी है। फर्स्ट है मुल्तान, कन्नौज, मथुरा, थानेश्वर, कश्मीर। सेकंड है कश्मीर, कन्नौज, मथुरा, मुल्तान, थानेश्वर। थर्ड है कश्मीर, मुल्तान, थानेश्वर, कन्नौज, मथुरा। फोर्थ है मुल्तान, थानेश्वर, कश्मीर, मथुरा, कन्नौज। आप प्रश्नों को समझ लें। आप नाइन नंबर को उत्तर दें। Okay, its answer is four, Multan, Thaneshwar, Kashmir, Mathura और कन्नौज। देखिए, मोहम्मद गजनवी जो थे वह 1004 यानी 1004 से लेकर 1005 तक मुल्तान का पर उन्होंने आक्रमण किया। ओके, उसके बाद यहाँ पर जो थानेश्वर पर जो उनका आक्रमण था वह था 1014 और कश्मीर पर जो आक्रमण था वह था 1016 और मथुरा पर जो था वह था 1018 और कन्नौज पर जो था वह था 1019। Okay, come to the ten number question. Ten number question को जाने, निम्नलिखित इतिहासकारों में से अकबर के समकालीन नहीं है, यानी आपको बतानी है नहीं है इसके समकालीन अकबर के। फर्स्ट है अबुल फजल, सेकंड है बदायूनी, थर्ड है निजामुद्दीन अहमद और फोर्थ है लाहौरी। आप टेन नंबर को उत्तर दें। Okay, its answer is four, Lahori. देखिए, अबुल फजल, बदायूनी और निजामुद्दीन, देखिए ये अबुल फजल, ठीक है, उसके बाद बदायूनी, उसके बाद निजामुद्दीन अहमद। ये जो तीनों थे वो अकबर के समकालीन थे, लेकिन जो लाहौरी थे वह शाहजहां के दरबारी इतिहासकार थे। और आपको तो पता है आईने अकबरी की रचना अबुल फजल ने की थी। Okay, come to the 11 number. Ashok द्वारा बराबर गुफा का निर्माण कराया गया था। बराबर गुफा का निर्माण फर्स्ट ब्राह्मणों के लिए, सेकंड बौद्धों के लिए, थर्ड जैनों के लिए, फोर्थ आजीविकों के लिए। आप 11 नंबर को उत्तर दें। अशोक द्वारा बराबर गुफा का निर्माण कराया गया था। ओके, इट्स आंसर इज 4, आजीविकों के लिए। यानी आजीविकों के लिए अशोक द्वारा बराबर गुफा का निर्माण कराया गया था। बराबर गुफा जो है एक पहाड़ी है, आधुनिक नाम खलतिक पर्वत है, जबकि उसके पुत्र दशरथ ने नागार्जुन पहाड़ियों में आजीविकों की गुफाएं प्रदान की थी। Okay, come to the 12 number question. मनसबदारी व्यवस्था में कितने दो अस्पा सिंह और अस्पा का पद सृजित किया गया था? कितने दो अस्पा सिंह और अस्पा का पद सृजित किया गया था? किस प्रथा में? मनसबदारी व्यवस्था में। फर्स्ट है अकबर, सेकेंड है जहांगीर, थर्ड है शाहजहां, फोर्थ है औरंगजेब। आप 12 नंबर का उत्तर दें। ओके, इसका क्या उत्तर होगा आप हमें बताएं। Okay, it's answer is second Jahangir. देखिए मनसबदारी व्यवस्था में जहांगीर ने दो अस-, अस्पा और सिंह अस्पा का प्रद-, पद जो है सृजन किया था। दो अस्पा एक घुड़सवार होता था, यानी ये जो दो अस्पा जो होता था क्या होता था? एक घुड़सवार। ओके, आप समझ रहे हैं? जो दो अस्पा एक घुड़सवार होता था जिसके पास दो घोड़े होते थे, और सिंह अस्पा का मतलब वो घुड़सवार होता था जिसके अंतर्गत कितने घोड़े होते थे? 3 घोड़े होते थे। Okay, come to the 13 number question. चार वर्णों का उल्लेख प्रथम बार हुआ है, यानी चार वर्णों का उल्लेख प्रथम बार कब हुआ है ये आपको बतानी है। ओके, फर्स्ट ऋग्वेद के प्रथम मंडल में, सेकंड ऋग्वेद के द्वितीय मंडल में, थर्ड ऋग्वेद के नवम मंडल में और फोर्थ ऋग्वेद के दसम मंडल में। आप 13 नंबर का उत्तर दें। Okay, it's answer is 4, Rigveda के दसवें मंडल में, यानी जो दसम मंडल है देखिए, ऋग्वेद के जो दसम मंडलों से चार वर्णों का उल्लेख सर्वप्रथम हुआ है। इसमें ब्राह्मणस्य, मुखासित बाहु, रजनकृत, उददस्य, यदवश्य, इस तरह से इसके चार वर्ण हैं। Okay, come to the fourteen number. निम्नलिखित में से कौन अकबर के धार्मिक नीति से संबंधित नहीं है? आपको बतानी है। हाँ, अकबर के धार्मिक नीति से संबंधित नहीं है। फर्स्ट तीर्थ यात्रा कर की समाप्ति, सेकेंड है इबादत खाना, थर्ड है दीन इलाही और फोर्थ है हल्दी घाटी का युद्ध। आप फोर्टी नंबर का उत्तर दें। ओके, फोर्टी नंबर का क्या उत्तर होगा? इट्स आंसर इज फोर, हल्दी घाटी का युद्ध। देखिए, जो तीनों विकल्प है, पहला विकल्प क्या है? तीर्थ यात्रा कर की समाप्ति, उसके बाद क्या है? इबादत खाना, उसके बाद क्या है? दीन इलाही। ये तीनों अकबर के धार्मिक नीति से संबंधित है, जबकि हल्दी घाटी का जो युद्ध है वो किससे संबंधित है? राजनीति से। वो किससे संबंधित है? राजनीति से। ओके, इसे आप समझें। और ये किससे संबंधित है? ये तीनों, ये धार्मिक से, ये धार्मिक से। Okay, come to the fifteen number question. किस मुगल बादशाह को अपने शासनकाल में खुसरो, खुर्रम एवं महावत खां के विद्रोह का सामना करना पड़ा? आप प्रश्नों को समझें। खुसरो, खुर्रम और महावत खां के विद्रोह का सामना करना पड़ा। First Humayun, second Akbar, third Jahangiri और फोर्थ शाहजहां। आप फिफ्टीन नंबर का उत्तर दें। Okay, its answer is third. देखिए, मुगल बादशाह जहांगीर को अपने शासनकाल में खुसरो, खुर्रम एवं महावत खां के विद्रोह का सामना करना पड़ा। ओके, आपने 15 क्वेश्चन कंप्लीट कर ली। यदि आपको वीडियो पसंद आया तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और वीडियो लाइक करना ना भूलें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।